Dear Students, दिशान क्लासिस में आपका स्वागत है और आज की वीडियो में हम Dust of Snow की सैकिंड पार्ट के बारे में डिस्कस करने जा रहे है Dust of Snow UP Board की Class 10 की Poem है, फर्स्ट पोयम है जो Robert Frost के द्वार लिखी गई है इस वीडियो को देखने से पहले आप इसका पार्ट फस्ट देख लिजेगा क्योंकि Dust of Snow में मैंने Hindi Explanation दी है इस वीडियो में आज हम Hindi Explanation की मदद से Dust of Snow के Question Answer को सोल करेंगे देखे, Question Answer सोल करना कितना इजी है, कुल आर्ट लाइन की Poem दी गई है उन आर्ट लाइन की Poem के मदद से आप 20 से 25 कोशन सोल करेंगे इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि आप बार बार कुछ शब्दों को देखेंगे आपको Question Answer निकालने के लिए इसमें से कुछ 8 से 10 वर्ड है उनको याद करना है और आपको ये देखना है कि TENS किस sentence है जो Question है एक्जामने ने किस form में पूछा है एक्टि में पूछा है पैस्टि में पूछा है या किस TENS में पूछा है बस वो याद रखना है बार बार कुछ शब्दों को परियोग होराज में क्लोका है, हेमलेक्ट्री है, डस वस्नो है, पोईट है सैड है, डिप्रेसिव मोर में था जो मैंने वर्ड बोले है ना अब आप देखेंगे इनी वर्ड की मदद से आप जो है 15 से 20 कोशन सोल कर लेंगे आईए देखते हैं कैसे ये आपकी पोयम है आर्ट लाइने की लेकिन इन आर्ट लाइनों के मैं आज कोई भी डिसकेशन नहीं करना है सीधे हम कोशन पर चलते हैं कोशन दो तरीके से पूछे जाएंगी जैसे कि मैं पहले ही बताया था कुछ कोशन होते हैं, इस्टेंजर बेस्ट कोशन की बात करते हैं आप चैनल को अगर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजेगा और इस वीडियो को पसंद आए तो लाइक कीजिए और शेर कीजिए, कमेंट करके मुझे बताइए कि ये वीडियो आपके लिए कितनी हैलफुल हो रही है और इसने वीडियो इसका फर्स पार्ट नहीं देखा है वो जूर देख लीजेगा तभी आपको ये कोश्चन आंसर समझ में आएंगे फर्स कोश्चन है वेर डिड़ दा क्रो सीट, वो डिड़ इड़ डू तो कोश्चन है कि कववा कहां बैठा था और उसने क्या किया दो कोश्चन एक साथ पूछे हैं जैसे कि आप जानते हो हिंदी एक्स्प्लेनेशन में भी आपको बताया था उसी की मदद से आप आंसर निकाल पाओगे जो कववा होता है वो हैमलोक ट्री के उपर बैठा क्योंकि ये साट कि पास इंड़ ट्री क्योंकि पास इंड़ ट्री आपको बैठा और उसने शुक्ष डाउं पास इंड़ ट्री किया आप डस्टोप स्नो ओन दाप वोई कवी के उपर उसने क्या गिया जो बर्प की जो करने होती है दूल होती है उसके उपर जाड़ा उसको हिला दिया सेकिंड कोश्चन है वो डस्टोप स्नो रिमाइंड यू ओफ यह बड़ा इजी कोश्चन है जैसे जब हम उनको सीजन लर्ण करा दे तब ही पूछते हैं कि बर्प कपड़ती है तो बच्चा बताता है जब ठंड होती है तो बर्प पड़ती है उसी तरह से कोश्चन पूप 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 यहां पर कहता है कि सनो कवी के ओपर क्या एफेक्ट पड़ता है जैसे कि आप जानते हो जब एक्स्पिनिशन में आपको बताएगी तो कभी बहुत उदास्ता परेशान था और जैसे उसके उपर सनो गिरती है तो उसका मूड चेंज हो जाता ह है इसके उसके ऊपर गिरती है तो कवी का मूड चेंज हो जाता है चेंज हो गया व इस अवहं आपका जंदर पोंसे और미 है कि कुया होती है जैसे आप जानते हो कि बड़की जो छोटी-छोटी धुकन होते हैं बहुत हलके-हलके से वो ही आपकी dust of snow होते हैं देखें यह आपप दिया हुआ है the dust of snow is the powdery form powder की form में होते हैं इसकी snow की बड़की it falls in light white flex light मनी हलके white surface flex टुकडे यह हलके सेफे टुकडों के उपर गिरती है question number five what does the dust of snow stands for तो यहां पूर question पूछ राई जामना की the dust of snow किसका परतीक है stands for किसका परतीक है तो आप जानते हो जो dust of snow होती है वो hope and joy का होता है किसके in the middle of sorrow क्योंकि कभी क्या था परिशान था रिगर्ट था depression में था और जैसे dust of snow उसके उपर गिरती है तो उसे hope आती है कि नहीं वो सोचता है कि मेरे दिन बहुत खराब हो गया आज का दिन पूरा खराब हो गया लेकिन जैसे उसके उपर dust of snow गिरती है next question है इन विच मूब अभ देखें है बगता और पी तो आप के लिए Pुछा है कि आप क्या सोचते है क्योंकि हम तो पर्जंट में है और कभी क्या था पास्ट में तो धोनली तरह है को ऑंसर देंगे I think पर्जंट में जवाब दिया दा पोईट वोज इन डिप्रेसिव सैड और डिगट फूल मैं आपके चीव बताएं तीन चार वर्ड है अब यह जो वर्ड दिया नहीं अपर डिप्रेसिव सैड और डिगट फूल इस तरह इसी ही तिनों सब्दों से आगे कहीं कोश्चन सोल हो रहे हैं तो जरूरी में हैं आप तीनों ही वर्ड एक साथ यूज़ करो आप खाली वर्ड भी यूज़ कर सकते हों कि पोईट जो है दुखी था या रिगट फूल था या डिप्रेसिव था इन दोनों में से आप कोई भी यूज़ कर दोंकि तीनों कर देंगे तो ज्याद एफेक्ट आता है सोरों है कि कवे का मूड किसने बदला आप बताओ सिंपल है फसी लाइन में दिया हुआ है कि जो कहवा होता है दा प्रो चेंज़ इत यहां पोईट के लिए यूज़ किया है आप है पर भी यूज़ कर सकते है दा को चेंज़ पोईट स्मूर तो पोईट स्मूर की जगे हां पर विए यूज़ किया बाइशे किग डाउन दा डस्ट और स्नो तो वो कैसे करता है कवे ने चेंज किया किसे किया कि जो डस्ट अप सनो है उसको घिलाते है उसके पर गिराते हुए कवे का मूड चेंज किया कोशन नमबर एट वोथ हैस गीवन चेंज अप मूड एंड अगर आपको जस्ट एक लाइन में देना कि आपके पास टाइम कम है तो आप यहां तक भी कर दोगे नांसर कि आपको शुक डाउन डस्टोप स्नो ओन दपोएट एंड डिस चेंज दा मूड ओपोएट सेंपोशन यहां पर था ही कि दख रोचेंज इट बाई शेकिन डाउ तो कोशन पूछने के फोर्म क्या है यह आप एक्टी में थी आपर जाये पर जाये तो आपको अंसर भी ऐसे ही देना होगा तो वो जो तीनों वर्ड ते फिर आ जायेंगे तो वो कहीं कौन से मूड में था डिप्रेसिव और सैड मूड में था यह भी एक कोमन कोशन का भाग है मैंने यहां पर भी ले दिया तो यह कहते हैं कि कौन से वर्ड कमनिंग जो रिपेंटिड है तो आपकी जो पोयम का लास्ट वर्ड है ने रूट उसका मतलब होता है रिपेंटिड अले उट में हम बात करते हैं जैसे कि जब मैंने आपको वीडियो पहले बताए थी चुटकियों में आप पोयम के जो कोश्षण हल करें वहीं पर मैंने इसको जोड़ा था कि पोयम में कहींने कई आई ही शी इत दिया हुआ होगा तो आपको समझना होगा कि पोयम किसके लिए लिखी गई और इसके लिए वो यूज करदा है जैसे कि इस पोएम के explanation में आपको दे चुकी हूँ तो यहां कवी ने खुद के लिए पोएम लिखी थी और तुज आई इसी बात है जो हर्ट है वो कवी का हर्ट ही यहां पर यूज किया गया है तो आई जो है आप इतना सा भी जौब दे सकते हो आप महां भी दे सकते हो इदा पोएम चाइंग इनटू होफ आशा में बदल गया जोई फूल हो गया एसे थी यह तो बढ़ा के लिख भी आपका आप सेझ रहेगा नेक्स भाट दिग दिड थीढ़ को इस पार कि बारे में क्या सोचता था उसने क्या सोचा उसके दिन के बारे में जो अब देखों यहाँ पर जो poet था, वो दुखी था, sad था that day उस दिन जब follow सनो जो उसके उपर गिरती है तो वो change कर देता है उसका जो sad mode होता है he thought that he had saved some part of the day वो सोचते हैं कि नहीं जैसे जब सनो उसके उपर गिरती है तो वो सोचते हैं कि नहीं मेरा दिन और अभी बचा हूँ है मैंने अपने दिन के कुछ बहा को बचा लिया है एक आश्या की कियन उसको नजर रखाती है फिन याता है who is I in the sentence and saved some part of a day I had rude आप देखो यहां पर I पूचा है जैसे कि पहले महाँ पूचो नहीं किसका हर्दे के बारे में बात की गई है चुकि यहां कभी अपने लिए लिए लिखता है तो इसके हर्दे की बाती तो जो I है वो कभी अपने लिए यूज करता है तो यहां पर I is the poet here तो अगर यहां पर हीश ही होती तो according to the gist और summary तो आप उहां पैचान कर लेते कि वो किस के लिए दिया गया है तो यह भी common question का ही part है मैंने common question में जब मैंने एक वीडियो बनाई हुई है जो नहीं viewer है इस वीडियो पर आया और पहले वीडियो नहीं देखी उसमें एक वीडियो बनाई है कि common question जो poem से common question पूछे जाते हैं उनमें मैंने इनका अंसर दिया है वो कहते हैं कि क्या होता है जब dust of snow कभी के उपर गिरती है same question बाबा repeat हो रहे है लेकिन बस question के पूछने की form change हो गई है when the dust of snow fell on the poet his mood was changed पहले भी आ चुका है चीजी अर्लियर ही वो sad पहले दुखी था लेकिन बाद में जब वो गिरती है तो वो cheerful हो जाता है माजस में एक चोटी लाइन लिगी थी ना कि change हो जाता है तो यहां होने क्या बोलती है cheerful sentence को कहने का तरीका बदल गया जैसे हमें कहते है कि मैं school जा रहा हूं मैं school जाने से नहीं मैं चोटा हूं तो चीज इसका मतलब चया है वो भी जा रहा है तो हम किसी भी बाद को कहीं तरीकी से कह सकते हैं वोही बात यहां पर दी गई है though आप्षकून का पतीक माना जाता है उसकी जो बोस होती वो बड़ी करकश होती है और हैमले किरी जो होता है वह िल्धूर का पेड होता है और ये तेरा तनाव दुखी और कड़वाट जो साइड है उसको रिप्रेजेंट करता है यह कोशन आप याद कर लिजिए अब आते ही कोमन कोशन की बाद करते हैं जैसे आपको पता ही है कोमन कोशन अगर आपको एक कोशन ही आ गया आपके चार नंबर कोशन पूशे जाते हैं यानि दो दो नंबर के दो तो write the name of the poem from which the abolition has been taken तो आपको यहाँ poem का नाम रिखना है और यहाँ पर author का नाम रिखना है दोनों कोशन मिलाकर देदेगा तो दो नंबर आपके यहाँ फ्री हो जाते हैं मैंने आपको बताया था poem याद करने का तरीका आप एक page पर poem लिख लिजिए स्टेंज तो डाइम स्कीम क्या है है? मैंने बताई थि निकालने के तरीका बताया है, यह इस से पहली वीडियो है, इस की राइमिंग स्कीम A.B. और A.B. है जो नई watch You choose which best you check कर लिघेगा, उसमें पता है कि कासी निकालते है rhyming scheme next day what does the poet want to convey through the poem dust of snow इसमें कहता है कि कवी इस कवीदा के माधियम से क्या message देना चाहता है यह important है यह आपको खुस्से करने होती है कि in this poem the poet wants to convey that sometimes certain moments have larger significance देखे इस question का answer मैं दूसरी वीडियो में दे चुकी है हो मैंने एक line में दिया हुआ है कि a small thing can be a part of bigger change एक छोटे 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 चीज़ आपके जीवन बहुत बड़ा परिवर्तन ला देती है तो सीव कुनी उसी चीज़े को अलग वर्ड में दिया है कि sometimes certain moments certain निशी जो moments होते हैं शन होते हैं वो larger significance बन जाते हैं यह बड़े बड़े पहिडा म बन जाते हैं तो they can change the mood or life of person जो छोटे छोटे मोमेंट होते हैं वो इनसान के mood को और उसकी life जो है उसको बदल देते हैं त स्कीम और यह हैं आपके rhyming words तो rhyming words इसमें आपके rhyming words वे होते हैं जिनके बाद यह तुकबंदी match होती है तो तुकबंदी और यह crow snow, me tree जो बाद में दुहनी आती है heart, part, mood, root तो यह word है जो आपके rhyming words वाले हैं यह बड़े easy होते हैं अगर यह आते हैं तो आपका 2 number free के मिल जाते हैं using your sentence the word heart अब एक कोशन इस तरह से आता है कि आप अपने sentence जो कोई word दे देंगे और आपको अपने वाक्यम पर यह करने के लिए कहते हैं जिसे हां पर word दिया heart तो मैंने अपने code निखा कि my heart feels happy to see you मेरा heart जो है आपको देखकर खुश हो जाता है तो dear students यह वीडियो और अगली वीडियो मैं pro से बनाने जा रहे हूं जिसमें कोशन आपके आता है character sketch तो वह कैसे आप solve करोगे और कम ही कुछ points दोंगी जिससे आप उस तो learn करेंगे